नमस्कार साथियों, welcome to learn easy. Bharat के भूगोल श्रृंखला का यह पंद्रहवां पार्ट है और आज के इस पार्ट में हम जिस टॉपिक की बात करेंगे वो है कोयला। भारत में जो भी खनिज ईंधन पाए जाते हैं और ये भारतीय खनिज श्रृंखला का एक पार्ट है जिसमें हम खनिज ईंधन के अंतर्गत कोयला टॉपिक की बात करेंगे। कोयला से रिलेटेड जो भी क्षेत्र हैं, कौन सा भारत में कितने प्रकार के कोयले पाए जाते हैं, कौन सा उच्च क्वालिटी का है, कौन सा निम्न क्वालिटी का है, तो कोयले से रिलेटेड जितना भी महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं वो सभी आज के इस वीडियो में बताया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले कोयले के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, उसके बाद कोयला कितने प्रकार का होता है, कौन सा कोयला कहाँ पाया जाता है, ये सभी चीज़ों के बारे में जानकारी लेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि भारत में ईंधन के बहुत साधन हैं, चाहे वो कोयला हो, पेट्रोलियम हो, केरोसिन हो, एलपीजी हो, लकड़ी हो, कुछ भी बहुत से साधन उपलब्ध हैं। लेकिन अगर हम व्यापारिक दृष्टिकोण से देखें तो व्यापारिक दृष्टिकोण से कौन-कौन से ईंधन आते हैं? कोयला, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस। ये जो हैं ये व्यापारिक ईंधन हैं। इन ईंधनों को व्यापारिक रूप से प्रयोग किया जाता है। अब इसमें जो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं वो है कोयला। कोयला जो है वो देश में ऊर्जा का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है। अगर हम ऊर्जा के सबसे महत्वपूर्ण स्रोत की बात भारतीय स्तर पर करें तो भारत में जो कोयला है वो ऊर्जा का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है और देश की व्यावसायिक ऊर्जा की खपत में इसका जो योगदान है वो सड़सठ प्रतिशत है। देश में, पूरे देश में जो भी व्यावसायिक ऊर्जा, इंडस्ट्रियल रूप से जो भी ऊर्जा की ज़रूरत होती है, इसमें जो कोयला है इसका योगदान सड़सठ परसेंट है। चाहे वो कोई भी प्लांट हो, कोई भी मिल हो, चाहे बिजली उत्पादन हो, सीमेंट उत्पादन हो, कहीं पर भी यदि ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है तो भारत में जो कोयला की खपत है उसका जो योगदान कितना है, सड़सठ परसेंट। उसके अलावा जो बाकी है पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, उनका यूज होता है, लेकिन सड़सठ परसेंट योगदान कोयले का होता है। इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि कोयला कितना महत्वपूर्ण स्रोत है। कोयले से प्राप्त जो शक्ति है, अगर हम कंपैरिजन करें, तुलना करें, तो कोयले से जो शक्ति प्राप्त होती है वो खनिज तेल से प्राप्त की गई शक्ति से दोगुनी होती है। जितनी शक्ति कोयले से प्राप्त होती है खनिज तेल से यह कैसी होती है, दोगुनी होती है। प्राकृतिक गैस की अपेक्षा यह पांच गुनी होती है और जल विद्युत शक्ति की जो कंपैरिजन में ये आठ गुनी होती है। जो कोयले से शक्ति प्राप्त होती है उसका अगर हम दूसरे से कंपैरिजन कर रहे हैं तो खनिज तेल से दोगुनी, प्राकृतिक गैस से पांच गुनी और जल विद्युत शक्ति से आठ गुनी ज़्यादा ताकतवर होती है। इट मीन इसका जो, इसमें जो निकलने वाला जो भी शक्ति होती है, ऊर्जा होती है, वो इन सभी कंपेरिजन में ज़्यादा होती है। इसके महत्व के कारण, ये इतने महत्वपूर्ण है कि इसके महत्व के कारण कोयले को काला सोना कहा जाता है। क्वेश्चन बनता है कि किस ईंधन को काला सोना की संज्ञा दी जाती है? काला सोना किस ईंधन को कहा जाता है? तो कोयले को काला सोना कहा जाता है। कोयला भंडार की दृष्टि से भारत का विश्व में पांचवा स्थान है। यदि हम कोयले भंडारण के स्थान देखें तो उसके हिसाब से जो कोयला है उसके उत्पादन में भारत भंडारण में पाँचवें स्थान पर है। विश्व में पाँच, पाँचवें स्थान पर भारत है। देश में कोयले का समस्त उत्पादन का 76.5 परसेंट भाग बिजली उत्पादन में खपत होता है। देश में जितना भी कोयला उत्पादित होता है उसका 76.5 परसेंट भाग बिजली उत्पादन में खपत होता है। जितने भारत में जितने भी बिजली उत्पादन के प्लांट हैं उन सभी में 76.5 परसेंट कोयला खपत होती है। इट मीन्स जो भी कोयला उत्पादन होगा उसका 76.5 परसेंट भाग जो है वो बिजली उत्पादन में ही खपत हो जाती है। अगला जो पॉइंट है वो है कोयले के प्रकार। भारत में किन किन प्रकार के कोयले पाए जाते हैं? तो कोयले का जो वर्गीकरण किया गया है वो उसमें उपस्थित कार्बन, वाष्प एवं जल की मात्रा के आधार पर किया गया है कि जिस कोयले में जितना कार्बन, वाष्प और जल की मात्रा होती है उसके अनुसार ही कोयले का वर्गीकरण किया गया है। जिसमें सबसे पहला जो कोयला है वो है एंथ्रासाइट कोयला। एंथ्रासाइट कोयला कैसा होता है? यह कोयले की सबसे उत्तम किस्म होती है, यह सबसे अच्छा कोयला होता है। और यदि क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे भारत में पाया जाने वाला सबसे उत्तम किस्म का कोयला कौन सा है, तो वो कौन सा है? एंथ्रासाइट। इसमें क्या होता है, अगर हम इसमें परसेंटेज की बात करें तो इसमें जो कार्बन की मात्रा होती है वो 80 से पंचानवे प्रतिशत तक होती है। 80 से पंचानवे परसेंट तक इसमें कार्बन होता है और इसमें जल की मात्रा बहुत ही कम होती है, जो कि 2 से 5 प्रतिशत तक होती है। बाकी इसमें वाष्प होता है। इस कोयले की विशेषता क्या है कि जलते समय यह धुआँ नहीं देता है। जो एंथ्रेसाइट कोयला है यह जलते समय धुआँ नहीं देता है और ताप सबसे अधिक देता है। इसमें इसका जो तापमान, इसमें जो ऊष्मा देने की जो क्षमता होती है वो सबसे अधिक होती है। इस वजह से यह सबसे उत्तम किस्म का कोयला कहा जाता है। यह कहाँ पाया जाता है? एंथ्रासाइट कोयला जम्मू कश्मीर राज्य से प्राप्त होता है। एंथ्रासाइट कोयले की जो खाने हैं वो जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित हैं। अगला जो है वो है बिटुमिनस कोयला। जो दूसरे प्रकार का जो कोयला है वो है बिटुमिनस कोयला। यह द्वितीय श्रेणी का कोयला कहलाता है। जो एंथ्रासाइट है उसके बाद दूसरे नंबर का जो सबसे अच्छा कोयला है वो है बिटुमिनस कोयला। इसमें क्या होता है, इसमें कार्बन की मात्रा 55 से पैंसठ प्रतिशत तक होती है। अगर हम इसमें कार्बन की बात करें तो बिटुमिनस कोयले में जो कार्बन की मात्रा होती है वो 55 से पैंसठ प्रतिशत तक होती है। उसके अलावा 20 से 30 प्रतिशत तक इसमें जल की मात्रा होती है और बाकी जो होता है इसमें वाष्प पाई जाती है। बिटुमिनस कोयला जलते समय साधारण सा धुआँ देता है। जैसे कि जो एंथ्रासाइट कोयला था ये बहुत ही कम धुआँ देता है, लेकिन जो बिटुमिनस कोयला होता है इसमें एंथ्रासाइट कोयले से थोड़ा ज़्यादा धुआँ निकलता है। जो बिटुमिनस कोयला है इसकी परीक्षा की दृष्टि से जो महत्वपूर्ण पॉइंट है वो ये है कि बिटुमिनस कोयला किस काल का है। तो गोंडवाना काल का जो कोयला है वो बिटुमिनस कोयला कहलाता है, या बिटुमिनस कोयला जो है वो गोंडवाना काल का होता है। ये यहाँ पर इम्पोर्टेंट है। तो इससे जो क्वेश्चन बनेगा वो ये होगा कि बिटुमिनस कोयला किस काल का कोयला कहा जाता है। तो बिटुमिनस कोयला जो है वो गोंडवाना युग का कोयला कहा जाता है। गोंडवाना युग का जो भी कोयला है वो बिटुमिनस प्रकार का ही होता है। अगला जो है कोयला वो है कोयले का प्रकार लिग्नाइट। लिग्नाइट कोयला ये सबसे खराब किस्म का होता है। जो लिग्नाइट कोयला होता है सबसे खराब किस्म का होता है और ये काला ना होकर के कैसा होता है, भूरा होता है। इसकी जो प्रकृति है वो कैसी होती है, भूरी होती है। क्यों? क्योंकि इसमें कार्बन की मात्रा बहुत ही कम होती है, 45 से 55 प्रतिशत तक होती है। तो इस प्रकार से कार्बन की कमी के कारण ये भूरे प्रकार का होता है और इसमें जल की मात्रा बहुत अधिक होती है, 35 से 55 प्रतिशत तक इसमें जल पाया जाता है। लिग्नाइट कोयला कहाँ पाया जाता है? लिग्नाइट कोयला तमिलनाडु, राजस्थान, मेघालय, असम, वेल्लोर और दार्जिलिंग में लिग्नाइट कोयला पाया जाता है। सबसे खराब प्रकार का कोयला लिग्नाइट होता है। इसका रंग कैसा होता है? भूरा। क्वेश्चन जनरेट होता है लिग्नाइट कोयला का जो रंग होता है या इसकी प्रकृति कैसी होती है। तो इसकी जो प्रकृति होती है वो भूरी होती है। यह कोयला भूरे रंग का होता है। यह तमिलनाडु, राजस्थान, मेघालय, असम, वेल्लोर और दार्जिलिंग क्षेत्रों में पाया जाता है।
अब इनके बाद हम बात करेंगे कोयला क्षेत्रों की। ये तो थे प्रकार। अब हम बात करेंगे कोयला क्षेत्र की। कौन कौन से क्षेत्र कोयला से संबंधित हैं और कहाँ कहाँ कोयला पाया जाता है। जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे कोयला क्षेत्रों में गोंडवाना कोयला क्षेत्र। जो गोंडवाना युग के जो कोयला क्षेत्र हैं, वो कौन कौन से हैं? गोंडवाना क्षेत्र के अंतर्गत कौन कौन से प्रमुख कोयला क्षेत्र आते हैं? सबसे पहला है रानीगंज क्षेत्र। ये कहाँ पड़ता है? पश्चिम बंगाल राज्य में रानीगंज क्षेत्र कोयला के लिए बहुत ही बड़ा और महत्वपूर्ण क्षेत्र है। जैसा कि यहाँ पर स्पष्ट किया गया है कि पश्चिम बंगाल का रानीगंज, ये कहाँ पड़ता है? रानीगंज जो है वो पश्चिम बंगाल राज्य में पड़ता है और ये जो क्षेत्र है वो दामोदर घाटी में स्थित है। दामोदर घाटी में रानीगंज क्षेत्र स्थित है पश्चिम बंगाल राज्य में और ये देश का सबसे महत्वपूर्ण एवं बड़ा कोयला क्षेत्र है। यहाँ से देश का लगभग 35 परसेंट कोयला प्राप्त होता है। जो रानीगंज क्षेत्र है, यह दामोदर घाटी में पड़ता है। यह देश का सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण कोयला क्षेत्र है। इस क्षेत्र से देश का 35 जो भी उत्पादन होता है उसका 35 परसेंट जो भाग है वो रानीगंज क्षेत्र से ही उत्पादित होता है। इट मीन्स ये काफ़ी महत्वपूर्ण और बड़ा क्षेत्र है। तो एक क्वेश्चन यहाँ से जनरेट होता है कि पश्चिम बंगाल का रानीगंज क्षेत्र किस खनिज उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण है? तो ये कोयला उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है धनबाद जिला। जो झारखंड का धनबाद जिला है, वहाँ पर झारिया कोयला क्षेत्र, जो धनबाद जिले में झारिया कोयला क्षेत्र है, ये झारखंड का सबसे बड़ा कोयला उत्पादक क्षेत्र है। जो रानीगंज था वो देश का सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण था, और जो धनबाद जिले का झारिया कोयला क्षेत्र है, ये झारखंड राज्य का सबसे बड़ा कोयला उत्पादक क्षेत्र है। क्योंकि झारखंड में भी कोयला बहुत ही मात्रा में उत्पादित होता है तो वहाँ का झारिया कोयला क्षेत्र सबसे बड़ा कोयला उत्पादक क्षेत्र है। अगला है गिरिडीह क्षेत्र। गिरिडीह क्या होता है? यहाँ पर ये भी झारखंड राज्य में स्थित है, लेकिन यहाँ पर जो कोयला पाया जाता है उसकी मुख्य विशेषता क्या है कि इस कोयले, जो यहाँ पर पाया जाने वाला कोयला है, इससे स्टीम कोक तैयार की जाती है। जो कोक कोयले का ही एक दूसरा रूप है, इसको बनाया जाता है कोयले की सहायता से, ये भी ईंधन का कार्य करता है। तो जो गिरिडीह क्षेत्र है, यहाँ पर जो पाया जाने वाला कोयला है, इससे ही यह स्टीम कोक तैयार किया जाता है। इसका यूज कहाँ होता है? धातु शोधन जितने भी प्लांट हैं या धातु शोधन के जो भी कारखाने हैं, वहाँ पर स्टीम कोक का यूज होता है। ये किससे बनता है? ये भी कोयले से ही बनता है, लेकिन जो गिरिडीह क्षेत्र में कोयला पाया जाता है उससे यह अधिक अच्छी तरीके से बनाया जा सकता है। अगला जो कोयला क्षेत्र है वो है बोकारो क्षेत्र। बोकारो क्षेत्र हजारीबाग झारखंड में स्थित है। जो हजारीबाग क्षेत्र है वो झारखंड में स्थित है और यहाँ से भी कोक बनाने के लिए उत्तम कोयला प्राप्त किया जाता है। तो झारखंड राज्य के गिरिडीह और हजारीबाग में जो कोयला पाया जाता है, इससे कोक बनाया जाता है। महानदी घाटी ये ओडिशा राज्य में पड़ता है। महानदी, क्योंकि महानदी ओडिशा राज्य में बहती है, तो महानदी घाटी कोयला क्षेत्र की अगर हम बात करें तो इसके अंतर्गत ओडिशा के तलचर और संबलपुर क्षेत्र आते हैं। जो महानदी का जो क्षेत्र है उसके अंतर्गत ओडिशा के तलचर और संबलपुर क्षेत्र आते हैं। यहाँ पर भी कोयले का खनन किया जाता है। उसके अलावा छत्तीसगढ़ का कोरबा क्षेत्र में भी बहुत खाने हैं और उस कोयले का उपयोग भिलाई इस्पात कारखाने में किया जाता है। जो भिलाई में steel authority of India limited का इस्पात कारखाना है, उसमें जो कोयले की सप्लाई होती है वो छत्तीसगढ़ के कोरबा क्षेत्र के जो खाने हैं वहाँ से सप्लाई होता है। अब हम कोयले से रिलेटेड कुछ पॉइंटों की बात करेंगे। एंथ्रासाइट कोयला जो कि सबसे अच्छा होता है, इसको कोयला को, कुकिंग कोयला भी कहा जाता है। कुकिंग कोयला किस प्रकार के कोयले को कहा जाता है? तो कुकिंग कोयला एंथ्रासाइट प्रकार के कोयले को कहा जाता है। ये क्वेश्चन बनता है, इससे पूछा भी गया है कि कुकिंग कोयला किस प्रकार के कोयले को कहा जाता है, एंथ्रासाइट, लिग्नाइट या फिर बिटुमिनस। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा एंथ्रासाइट। कुकिंग कोयला एंथ्रासाइट को कहा जाता है। उसके अलावा जो पीट कोयला होता है उसका निर्माण कहाँ होता है? पीट कोयले का निर्माण दलदलों में होता है। जो दलदली क्षेत्र हैं वहाँ पर जो कोयला पाया जाता है वो कैसा होता है? वो पीट कोयला कहलाता है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है तारकोल से रिलेटेड। तारकोल किसे कहते हैं? जब हवा के अभाव में कोयला का अपर्याप्त दाह, जब उसको जलाया जाता है, जब हवा का अभाव होता है वहाँ पर और उसमें कोयले को जलाया जाता है, तो उससे जो बचा हुआ अवशिष्ट पदार्थ होता है, उसमें जो भी बचता है पदार्थ, उसको तारकोल कहा जाता है। तो तारकोल कैसे बनता है? तारकोल बनाने की जो प्रक्रिया है वो ये है कि हवा के अभाव में, जहाँ पर हवा नहीं होगी और उसमें कोयले को अपर्याप्त रूप से उसको जलाया जाएगा, तो उससे जो अवशिष्ट पदार्थ बचते हैं वो तारकोल कहलाता है।
अगला पॉइंट है, कोयला किस प्रकार की शैलों में पाया जाता है? तो कोयला जो है वो अवसादी शैलों के मध्य पाया जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कोयला किस प्रकार की शैलों में पाया जाता है? तो कोयला अवसादी शैलों में पाया जाता है। भारत में जो कोयला पा, पाया जाता है, जो जितने भी प्रकार के कोयले पाए जाते हैं, वो सभी गोंडवाना एवं टर्सरी युग की चट्टानों से होती है। जिसमें सबसे अधिक जो पाया जाता है वो गोंडवाना युग की ही चट्टानें होती हैं। गोंडवाना युग की जो अवसादी शैलें हैं उसमें ही भारत का सबसे अधिक कोयला प्राप्त किया जाता है। क्योंकि जो टर्सरी है, टर्सरी युग की जो चट्टानें हैं उनमें कोयले की मात्रा बहुत ही कम होती है। भारत में उसकी जो खाने हैं वो राजस्थान, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर राज्यों में है, लेकिन वहाँ से जो कोयला प्राप्त किया जाता है वो बहुत ही कम मात्रा में प्राप्त किया जाता है। और अगर जो भारत में तीन प्रकार का कोयला पाया जाता है, लिग्नाइट, बिटुमिनस और एंथ्रासाइट, तो सबसे अधिक जो कोयला प्राप्त किया जाता है वो बिटुमिनस प्रकार का कोयला पाया जाता है, जो कि दूसरा सर्वोच्च कोयला है। तो भारत में सबसे अधिक जो मात्रा पाई जाती है किसकी होती है? बिटुमिनस कोयले की पाई जाती है। अगर हम देश में कोयले के संचित प्रमाणित भंडारों की बात करें तो झारखंड राज्य जो है वो प्रथम स्थान पर है। कोयले के भंडारण के अगर हम बात करें, उत्पादन की बात नहीं कर रहे हैं हम, यहाँ पर भंडारण की बात कर रहे हैं, तो भंडारण की दृष्टि से अगर देखा जाए तो झारखंड राज्य जो है वो प्रथम स्थान पर है। तो कोयले से रिलेटेड जो पॉइंट थे वो आज के टॉपिक में सिर्फ इतना ही। अगले जो टॉपिक होगा, जो अगला वीडियो होगा, उसमें हम अगला जो ईंधन होगा पेट्रोलियम और नेचुरल गैस, उसकी बात हम अगले पॉइंट में, टॉपिक में करेंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। हमारे नए व्यूअर जो कि हमसे पहली बार जुड़ रहे हैं तो अगले वीडियो की अपडेट पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करें जिससे नोटिफिकेशन आपको ईजिली अवेलेबल हो सके। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।